नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
वन संरक्षण नियम 2022 समाप्त करे भारत सरकार जेएमएम। केंद्र सरकार ने वन संरक्षण नियम 2022 लागू किया है। यह नियम आदिवासी और वनवासी विरोधी होने के साथ साथ पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने वाला है। इस नियम के खिलाफ सभी दलों से गोलबंद होना पड़ेगा। शुक्रवार को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने वन अधिकार अधिनियम 2006 को परिवर्तित कर वन संरक्षण नियम 2022 को Jharkhand, ओडिशा, छत्तीसगढ़, आसाम, महाराष्ट्र, बंगाल सहित कई प्रदेशों में रहने वाले 20 करोड़ लोगों के लिए मौत का नियम बताया है। बता दें, शनिवार को Jharkhand मुक्ति मोर्चा के नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने संवाददाता सम्मेलन में कहा है कि कारपोरेट को फायदा पहुंचाने के लिए पूर्व के वन अधिकार अधिनियम में मिले ग्राम सभा के अधिकार को कम कर उसे सिंबॉलिक बना दिया गया है। झामुमो नेता ने कहा है कि यह मामला कई प्रदेशों के आदिवासी मूलवासी के जीवन पर असर डालेगा। इसके साथ ही पर्यावरण को भी नुकसान पहुंचाएगा। इसलिए दलगत भावना से ऊपर उठकर सभी दलों को इसके खिलाफ आवाज़ बुलंद करना चाहिए। भत्ता नहीं मिलने से आक्रोशित हैं होमगार्ड के जवान। देवघर के होमगार्ड के जवानों ने कोरोना के समय जान की परवाह किए बगैर ड्यूटी की। इसके बावजूद सौ गृह रक्षकों को दो अढ़ाई साल बाद भी भत्ता नहीं मिल सका है। गृह रक्षकों के भत्ते की राशि तैंतालीस लाख तिरासी हज़ार पाँच सौ रुपये मात्र है। इससे गृह रक्षकों में पदाधिकारियों के खिलाफ खासा रोष है। आपको बता दें कि गृह रक्षकों को ड्यूटी के हिसाब से भत्ता मिलता है। प्राप्त जानकारी के अनुसार गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग की ओर से 29 मार्च 2020 को जारी किए गए ज्ञापांक तेरह सौ इक्यानवे तथा मुख्यालय Jharkhand गृह रक्षा वाहिनी Ranchi की ओर से जारी पत्रांक 315 के अनुसार कोरोना काल में देवघर जिले में सौ गृह रक्षकों की प्रतिनियुक्ति 30 जून 2020 तक की गई थी। पारा शिक्षकों को तीन दिनों में प्रमाण पत्रों की करानी होगी जांच। राज्य में समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत उन पारा शिक्षकों, सहायक अध्यापकों को तीन दिनों का और समय दिया गया है, जिन्होंने अभी तक अपने प्रमाण पत्रों का सत्यापन नहीं कराया है। यदि ऐसे पारा शिक्षक पाँच दिसंबर तक अपने शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्रों की फोटोकॉपी जांच के लिए जमा नहीं करेंगे तो उनकी सेवा समाप्त कर दी जाएगी। उन्हें अपने प्रमाण पत्रों को जिला परियोजना कार्यालय में जमा करना है। बता दें, Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने इस संबंध में सभी पारा शिक्षकों को नोटिस जारी कर दिया है। कहा गया है कि यदि वे उक्त तिथि तक अपना प्रमाण पत्र जमा नहीं करते हैं तो यह माना जाएगा कि या तो उनके शैक्षणिक, प्रशैक्षणिक एवं टेट उत्तीर्ण होने का प्रमाण पत्र अनियमित है या उनके पास वैध अर्हता नहीं है। ऐसे में उनके खिलाफ 31 दिसंबर तक विभागीय कार्रवाई करते हुए उन्हें कार्यमुक्त करने की कार्रवाई की जाएगी।
प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना 2017-18 से 2020 तक का होगा भुगतान। मंत्री पीएम फसल बीमा योजना से जुड़े किसानों के लिए अच्छी खबर है। बता दें, इंश्योरेंस कंपनियां किसानों का बकाया 811 करोड़ रुपए का भुगतान करने के लिए तैयार है। इंश्योरेंस कंपनियां सात दिनों के अंदर किसानों के खाते में देय राशि का भुगतान करेगी। यह जानकारी कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने दी है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का वर्ष 2017-18 से 2020 तक का बकाया क्लेम का भुगतान होने के आसार बनते दिख रहे हैं। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख की अध्यक्षता में देर शाम तक चली बैठक में राज्य सरकार की ओर से स्पष्ट किया गया है कि वह अपने हिस्सा का राज्य अंश देने को तैयार है, बशर्ते बीमा कंपनियां अपनी तरफ से शपथ पत्र दे कि वह राज्य के किसानों के बर्बाद हुए फसल के लिए बीमा राशि का भुगतान कर देगी। राज्य के कृषि मंत्री ने भारत सरकार की ओर से प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के सीईओ रितेश चौहान और इंश्योरेंस कंपनियों के प्रतिनिधियों के साथ हुई बैठक में नेपाल हाउस स्थित सभागार में ये बातें कही है। Jharkhand में सुखाड़ राहत के लिए जल्द कटा ले एक रुपये का टोकन। Jharkhand के सूखाग्रस्त 226 प्रखंडों के हर किसान को डीबीटी से पैंतीस सौ रुपये मिलेगा। राज्य के 22 जिलों के सूखाग्रस्त 226 प्रखंड के किसान के लिए बेहद ही अहम सूचना है। अगर वह सुखाड़ राहत के लिए पैंतीस सौ रुपये की सरकारी सहायता पाना चाहते हैं तो उनके लिए अब भी समय है। पहले राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने 30 नवंबर तक एक रुपये के टोकन कटाकर सूखा राहत योजना का लाभ लेने की बात कही थी, जिसे अब बढ़ा दिया गया है। बता दें, राज्य के कृषि निदेशालय उप निदेशक मुकेश कुमार सिन्हा ने इसकी जानकारी देते हुए कहा है कि अभी तक राज्य में साढ़े चार लाख किसानों ने सूखा राहत के लिए आवेदन किया है। उन्होंने कहा है कि 22 जिलों के इन 226 सूखाग्रस्त प्रखंडों के लिए करीब बत्तीस लाख किसानों को राहत मिलना है। Ranchi के रंगकर्मियों की आड्रे हाउस में आपात बैठक। Jharkhand की राजधानी Ranchi के रंगकर्मियों ने शनिवार को आड्रे हाउस में एक आपात बैठक की है। बैठक में हेमंत सोरेन सरकार से मांग की गई है कि आड्रे हाउस को रंगकर्मियों के लिए निःशुल्क उपलब्ध करवाया जाए ताकि उनकी कला यात्रा जारी रहे। बैठक में शामिल कलाकारों ने कहा है कि शहर में कला भवन का नहीं होना और जो कुछ सभागार उपलब्ध है उनके किराए में वृद्धि चिंता का विषय है। कलाकारों ने Ranchi यूनिवर्सिटी के आर्यभट्ट सभागार के किराए में भारी भरकम वृद्धि पर आक्रोश जताया। रंगकर्मियों ने बताया है कि पूर्व में आर्यभट्ट सभागार कलाकारों को पचपन हजार रुपये के किराए पर उपलब्ध कराया जाता था, अब इसका किराया बढ़ाकर दो लाख इक्कीस हजार रुपये कर दिया गया है। एक सभागार के किराए में इतनी भारी वृद्धि कलाकारों से मंच छीन लेने जैसा है। पंकज मिश्रा ने ईडी के सहायक निदेशक के खिलाफ कोर्ट से की शिकायत। Jharkhand के मुख्यमंत्री और Jharkhand मुक्ति मोर्चा के नेता हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा ने प्रवर्तन निदेशालय के सहायक निदेशक के खिलाफ एक शिकायत दर्ज कराई है। पंकज मिश्रा ने अवैध खनन मामले में मनी लॉन्ड्रिंग की जांच कर रही पीएमएलए कोर्ट में असिस्टेंट डायरेक्टर के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है। पंकज मिश्रा ने पीएमएलए कोर्ट में जो शिकायत याचिका दाखिल की है, उसमें ईडी के अधिकारी पर गंभीर आरोप लगाए गए हैं। हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि ने कहा है कि प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारी ने बरहड़वा टेंडर केस से जुड़े तथ्यों को छिपाया है। उन्होंने पीएमएलए कोर्ट को बताया है कि Jharkhand पुलिस ने साहेबगंज जिला के Barharwa toll plaza tender case में उन्हें क्लीन चिट दे दी है। गोड्डा से पटना के बीच चलेगी नई ट्रेन। Jharkhand के गोड्डा से बिहार की राजधानी पटना के लिए स्पेशल ट्रेन शुरू हो रही है। यह ट्रेन संथाल परगना के गोड्डा से पटना के राजेंद्र नगर स्टेशन के बीच चलेगी। इसका नाम गोड्डा राजेंद्र नगर स्पेशल ट्रेन है। इसकी शुरुआत 10 दिसंबर से हो रही है। टिकट की बुकिंग रविवार से शुरू हो रही है। गोड्डा के सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने यह जानकारी दी है। डॉक्टर निशिकांत दुबे ने कहा है कि 10 दिसंबर से पटना के लिए जीरो तीन चार जीरो नौ गोड्डा राजेंद्र नगर स्पेशल ट्रेन को वह विधायक अमित मंडल के साथ हरी झंडी दिखाएँगे। दिव्यांगों के लिए लगेगा कैंप, मंत्री जोबा मांझी। Jharkhand की महिला एवं बाल विकास मंत्री जोबा मांझी ने विश्व दिव्यांगता दिवस पर राज्य निःशक्तता आयुक्त कार्यालय स्थित सभागार में आयोजित कार्यक्रम में कहा है कि राज्य सरकार दिव्यांगजनों के सर्वांगीण विकास के लिए तत्पर है। उनके विकास एवं उत्थान के लिए कई कल्याणकारी योजनाएँ चलाई जा रही है। राज्य सरकार ने सर्वजन पेंशन योजना में दिव्यांगजनों को भी शामिल किया है, जिन्हें प्रति माह एक हज़ार रुपये की राशि दी जाएगी। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार का प्रयास है कि पूरे राज्य में एक शिविर लगाकर दिव्यांगजनों को चिन्हित किया जाए, ताकि उन्हें भी सरकार द्वारा उनके लिए चलाई जा रही कल्याणकारी योजनाओं का लाभ मिल सके। महात्मा गांधी की तरह महान नेता बनेंगे राहुल गांधी। महात्मा गांधी की तरह राहुल गांधी देश के महान नेता बनेंगे, कांग्रेस के अच्छे दिन आएँगे। ये बातें Jharkhand के वित्त मंत्री और पूर्व प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कही है। उन्होंने कहा है कि जो घूमेगा वो नेता बनेगा। गांधी जी ने देश का भ्रमण किया तब जाकर सर्वमान और महान नेता बने। राहुल गांधी भी पदयात्रा के बाद गांधी की तरह महान नेता बनेंगे। Ranchi के तीन परीक्षा केंद्रों में होगी जेसीईसीईबी की कृषि में एडमिशन परीक्षा। Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद की ओर से कृषि और उससे संबंधित कोर्सेस में एडमिशन के लिए परीक्षा ली जाएगी। यह परीक्षा Ranchi के तीन केंद्रों में ली जाएगी। इसके लिए परीक्षा केंद्र तय कर दिए गए हैं। वहीं परीक्षा सुचारू रूप से ली जा सके इसके लिए दंडाधिकारी की नियुक्ति कर दी गई है। इसके साथ ही परीक्षा केंद्रों के 200 मीटर के दायरे में धारा 144 लागू की गई है। Jharkhand का ऐतिहासिक धरोहर टैगोर हिल भूमाफिया के कब्जे में। Jharkhand की सांस्कृतिक धरोहर टैगोर हिल की पहचान मिटाने की कोशिश शुरू हो गई है। जमीन माफिया ने इस विशेष स्थान को अपने निशाने पर ले लिया है। टैगोर हिल के पहाड़ को काटकर उस पर अवैध तरीके से मकान बनाए जा रहे हैं। हरे रंग की चादर से पहाड़ को घेर कर उसे समतल किया जा रहा है। जानकारी के अनुसार जमींदार हरिहर सिंह से टैगोर हिल के लिए मिली 15.80 एकड़ जमीन में से चौदह कट्ठा में लगे पेड़ों को माफिया पूरी तरह काट चुके हैं और अब धीरे धीरे पहाड़ काट रहे हैं। अब तक आठ फीट पहाड़ काट चुके हैं। Ranchi में सड़क पर उतरे एचईसी के अधिकारी। एचईसी को बचाने के लिए अधिकारी वर्ग और कर्मचारी वर्ग दोनों ने ही मिलकर धुरवा गोलचक्कर से लेकर एचईसी मुख्यालय तक पैदल मार्च किया। सैकड़ों की संख्या में मौजूद एचईसी के अधिकारियों और कर्मचारियों ने सीएमडी का पुतला फूका। एचईसी के अधिकारियों को पिछले तेरह माह से वेतन नहीं मिला है, वहीं कर्मचारियों को पिछले दस माह से वेतन नहीं मिला है। कुछ दिनों पहले सीएमडी से हुई वार्ता विफल होने पर अधिकारियों और कर्मचारियों का गुस्सा बढ़ गया है। अब एचईसी को बचाने के लिए सभी पिछले तीन दिनों से प्रदर्शन कर रहे हैं। चतुर्थ खेलो इंडिया तीरंदाजी में dumka के अरविंद ने जीता गोल्ड। चतुर्थ खेलो इंडिया तीरंदाजी चैंपियनशिप का आयोजन साई साल्टलेक कोलकाता में किया गया। पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद एवं युवा वर्ग विभाग द्वारा संचालित आवासीय बालक तीरंदाजी केंद्र dumka के अरविंद टुडे ने जूनियर 40 मीटर की दूरी में सटीक निशाना साधते हुए एकल प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतकर dumka के साथ साथ Jharkhand को गौरवान्वित होने का मौका दिया है। गुमला में दो छात्रों ने की आत्महत्या। गुमला जिले के लिए शनिवार का दिन काल बनकर आया। बता दें, जिले के विभिन्न जगहों पर लोगों की मौत हुई। चैनपुर, बसिया व रायडीह में तीन अलग अलग हादसों में 24 घंटे में तीन लोगों की मौत हो गई। चैनपुर में कॉलेज के छात्र व बसिया में स्कूली छात्र ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। हालाँकि दोनों छात्रों की मौत का स्पष्टता का कारण पता नहीं चला है। वहीं रायडीह के सहारा एजेंट की सड़क हादसे में मौत हो गई। पुलिस ने तीनों शवों को कब्जे में कर पोस्टमार्टम कराकर परिजनों को सौंप दिया है। बोकारो स्टील प्लांट ने दो सौ बासठ दिव्यांगों के बीच तेईस लाख का उपकरण बांटा। अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगता दिवस के अवसर पर शनिवार को आशा लता विकलांग विकास केंद्र सेक्टर पाँच में बीएसएल की ओर से दो सौ बासठ दिव्यांगजनों को लगभग तेईस लाख रुपए मूल्य के सहायक उपकरण वितरित किए गए। सेल बोकारो स्टील प्लांट ने अपने सीएसआर के तहत भारतीय कृत्रिम अंग निर्माण निगम के साथ हाथ मिलाया है, जो सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग भारत सरकार के तहत एक मिनीरत्न कंपनी है। शिविर आयोजित कर एलिमको और बोकारो जिला प्रशासन के सहयोग से इस अभियान को शनिवार को शुरू किया गया। पूर्व अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खिलाड़ी भारत के जस्टिन केरकेट्टा का हार्ट अटैक से निधन। पूर्व अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खिलाड़ी Jharkhand के जस्टिन केरकेट्टा का निधन हो गया है। शुक्रवार को हृदय गति रुकने से उनका निधन हो गया। केरकेट्टा Jharkhand के सिमडेगा जिले के कोलेबिरा प्रखंड अंतर्गत अघरमा के रहने वाले थे। उनका जन्म उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था। वह उन्नीस सौ अठहत्तर वर्ल्ड कप में भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व करने के साथ साथ कई अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में भी देश का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। बता दें, जस्टिन केरकेट्टा बिहार रेजिमेंट में भारतीय सेना में नौकरी भी करते थे।
टाटा स्टील में अप्रेंटिस की निकली बहाली। लंबे अंतराल के बाद टाटा स्टील में अप्रेंटिस की बहाली निकली है। इसमें यहाँ काम करने वाले कर्मचारी के पुत्रों के साथ Jharkhand व उड़ीसा के गैर कर्मचारी पुत्र भी शामिल हो सकेंगे। इससे पहले सिर्फ आदिवासियों के लिए ही ट्रेड अप्रेंटिस बहाली निकाली गई थी, लेकिन इस बार सामान्य वर्ग के लिए भी बहाली निकली है। इसमें Jharkhand व उड़ीसा के बाहरी लोगों के लिए भी अलग अलग बहाली निकाली गई है। dumka जेल में बंद अमन सिंह के गुर्गों ने चलाई थी गोली। केंद्रीय जेल के संतरी पलटन मरांडी पर शुक्रवार की रात अमन सिंह के गुर्गों ने गोलियाँ चलाई थी। गोली चलाने वालों ने अमन के नाम का एक चिट्ठी भी जेल परिसर में फेंकी थी, जिसमें अमन को जेल में सारी सुविधाएँ देने की बात कही गई थी। अमन धनबाद के डिप्टी मेयर नीरज हत्याकांड का आरोपी है और इसी वर्ष के मई महीने उसे केंद्रीय जेल dumka भेजा गया था। पुलिस ने शनिवार की सुबह जेल गेट की दीवार में घुसी 9 एमएम की एक बुलेट भी बरामद की है। संतरी के बयान पर नगर थाने की पुलिस ने तीन अज्ञात पर मामला दर्ज किया गया। पुलिस को देर शाम जेल परिसर में तैनात एक संतरी ने पर्चा दिया। पर्चा को गोली चलाने वालों ने अंदर फेंका था। पत्र में लिखा है कि अमन सिंह भैया का पूरी तरह से ख्याल रखना है। आईआरसीटीसी दे रहा वैष्णो देवी दर्शन के लिए स्पेशल पैकेज। मां वैष्णो देवी के दर्शन के लिए रेलवे अब तक स्पेशल ट्रेन चलाता रहा है, लेकिन इस बार स्पेशल ट्रेन की जगह कोलकाता से जम्मू तवी जाने वाली जम्मू तवी एक्सप्रेस में ही यात्रियों के लिए सीट बुकिंग की व्यवस्था की जा रही है। दरअसल आईआरसीटीसी ने वैष्णो देवी के दर्शन के लिए स्पेशल पैकेज की शुरुआत की है, जिसमें आने जाने की सीट कंफर्म मिलेगी। साथ ही वैष्णो देवी दर्शन के साथ साथ जम्मू के शिवखोरी मंदिर दर्शन का भी अवसर मिल जाएगा। बता दें, आईआरसीटीसी अपने विशेष पैकेज के लिए प्रत्येक यात्री से ग्यारह हज़ार सात सौ साठ रुपये छः रात और सात दिन की यात्रा की सुविधा दे रहा है। डोर स्टेप डिलीवरी से सीधे स्कूलों तक पहुंचेगा एमडीएम का चावल। अब धनबाद जिले के सभी विद्यालयों में डोर स्टेप डिलीवरी के तहत चावल की आपूर्ति की जाएगी। इससे स्कूलों में एमडीएम चावल को लेकर आ रही समस्याओं के काफ़ी हद तक निजात मिलेगी। मध्याह्न भोजन योजना के चावल की डोर स्टेप डिलीवरी की व्यवस्था जनवरी 2023 से शुरू होगी। इसको लेकर शिक्षा सचिव के आदेश पर कवायद शुरू हो गई है। इस बाबत जिले के सभी प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी और विद्यालय निरीक्षकों को पत्र जारी किया गया है। पाँच रुपए में भरपेट खाना खिलाने के लिए ऐप में होगा रजिस्ट्रेशन। केंद्र सरकार के अलावा राज्य सरकार भी समय समय पर खाद्य सुरक्षा को लेकर कई योजनाओं की शुरुआत करती रहती है। उन्हीं में से एक है Jharkhand सरकार द्वारा शुरू की गई दाल भात योजना। इस योजना में सरकार वंचितों के लिए महज पाँच रुपये में भरपेट भोजन उपलब्ध कराती है।
इसके लिए जगह जगह दाल भात केंद्र बनाए गए हैं। इन केंद्रों के माध्यम से ही वंचितों को सस्ते दर पर खाना खिलाने का काम राज्य सरकार कर रही है। इन केंद्रों का संचालन राज्य सरकार के खाद्य एवं आपूर्ति विभाग द्वारा किया जा रहा है। हाल के दिनों में केंद्र संचालकों द्वारा इस योजना में गड़बड़ी किए जाने की शिकायत बड़े पैमाने पर मिली थी। जांच में अधिकांश शिकायतें सही भी पाई गई थी। Jharkhand बीजेपी में फेरबदल की तैयारी। Jharkhand बीजेपी में फेरबदल करने की तैयारी शुरू हो गई है। माना जा रहा है कि संगठन में बदलाव इसी महीने के अंत तक हो जाएगा। Jharkhand बीजेपी का बागडोर किसे दिया जाएगा, इसको लेकर पार्टी के शीर्ष नेतृत्व में गहन मंथन शुरू हो गया है। नगर निकाय चुनाव टलने के बाद पार्टी इस निर्णय पर पहुंच गई है कि संगठनात्मक ढांचे को नए सिरे से बनाया जाए, जिससे 2024 के लोकसभा और विधानसभा जीतने का लक्ष्य हासिल हो सके। जानकारी के अनुसार वर्तमान Jharkhand बीजेपी अध्यक्ष दीपक प्रकाश के स्थान पर पार्टी की बागडोर दूसरे नेता को दिया जाएगा। जल सहियाओं ने मानदेय की मांग को लेकर राजभवन गेट तक पहुंची। राजभवन के समक्ष तीस हजार के करीब जल सहिया कई दिनों से धरना प्रदर्शन कर रही हैं। शनिवार को आंदोलनकारी जल सहियाओं का सब्र टूट गया और सुरक्षा व्यवस्था को चकमा देकर प्रतिबंधित क्षेत्र राजभवन के गेट तक पहुंच गई। इससे जाकिर हुसैन पार्क से लेकर नक्षत्र वन तक सड़क अफरा तफरी मच गई। आंदोलनकारियों को हटाने के लिए पुलिस अधिकारियों को काफ़ी मकसद करनी पड़ी। बता दें, 48 महीने से लंबित मानदेय और वर्तमान Hemant सरकार द्वारा मानदेय को प्रोत्साहन राशि में तब्दील किए जाने का विरोध जलसहियाओं कर रही है। अलग अलग जिलों से हर दिन बड़ी संख्या में जलसहिया राजभवन के समक्ष आंदोलन करने पहुंच रही है। शनिवार को भी कई जिलों से जलसहिया अपने छोटे बच्चों को लेकर राजभवन पहुंची और धरना प्रदर्शन की है। स्टेट ओपन यूनिवर्सिटी में 48 पदों पर होगी अस्थायी भर्ती। Jharkhand स्टेट ओपन यूनिवर्सिटी में फिलहाल 48 पदों पर संविदा आधारित नियुक्ति हो सकेगी। राज्यपाल रमेश बैस ने विश्वविद्यालय के प्रस्ताव पर अपनी सहमति दे दी है। राज्यपाल ने Jharkhand ओपन यूनिवर्सिटी एक्ट के सेक्शन 48 के अंतर्गत अस्थायी नियुक्ति के प्रावधान के तहत अपनी स्वीकृति दी है। अस्थायी नियुक्ति अधिकतम तीन वर्षों या सरकार के स्तर से अस्थायी नियुक्ति के पद के लिए पद सृजन होने तक जो पहले लागू हो के लिए हो सकेगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.